Welcome to VivanStudy. Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर उपस्थित हुआ हूं सोलर सिस्टम से संबंधित प्रश्नोत्तर। और जो सौरमंडल है हमारा, इस सौरमंडल में कौन सा ग्रह कहाँ पे है और कौन सा ग्रह क्या कहलाता है या उसकी एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, उससे संबंधित सारे प्रश्नों को यहाँ पे कवर किया गया है। तो जिन बच्चों ने UPSI या Bihar SI के लिए फॉर्म फिलअप कर रखा है, उन बच्चों के लिए ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। और यूपी की अगर बात करें तो यूपी में जो लेखपाल की जो वैकेंसी आई थी उनके लिए जो एग्जाम होने वाले हैं अपकमिंग डेज में, तो उन बच्चों के लिए भी ये, ये MCQs इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो ला प्रीवियस ईयर्स में, जो बीते हुए सालों में जो एग्ज़ाम्स हुए हैं उनसे ये क्वेश्चंस पिक किए गए हैं, चाहे वो UPSI का रहा हो चाहे Bihar SI का रहा हो, ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो पूरे MCQs को, सारे प्रश्नोत्तरी को ध्यान से देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, कंटेंट हेल्पफुल लगता है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस कर लें ताकि जैसे हमारे पास से नेक्स्ट इसका पार्ट टू अपलोड हो उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन और अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। और अगर आप हमारे पहले से ही सब्सक्राइबर हैं तो चैनल को प्लीज़ अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। और ये जो सोलर सिस्टम के जो क्वेश्चंस और MCQs हैं, इसकी pdf file आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। pdf file आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के MCQs पर। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन का पहला MCQs, पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? तो गाइस सौर प्रणाली की खोज की गई थी कोपरनिकस के द्वारा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे ये कोपरनिकस हैं। तो कोपरनिकस की बात करें तो कोपरनिकस, इनका पूरा नाम निकोलस कोपरनिकस है और ये एक पॉलिश कंट्री है जो यूरोपियन कंट्री है, वहाँ के खगोल शास्त्री थे। और 1473 और 1573 के मध्य इन्होंने प्रस्तावित किया था कि सूर्य क्या है, ब्रह्मांड का केंद्र है। तभी से क्लियर हो पाया कि सूर्य जो है सभी जो जितने भी स्टार्स हैं, जितने भी नक्षत्र हैं, सबका क्या है, एक केंद्र बिंदु है। ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप देखें, निम्नलिखित में से कौन सौरमंडल का भाग नहीं है? ऑप्शन आप देख सकते हैं, ऑप्शन ए क्षुद्रग्रह, धूमकेतु, ग्रह निहारिका। तो इसमें कौन सा जो है ऑप्शन जो है सौरमंडल का पार्ट नहीं है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी निहारिका। निहारिका जो है बिल्कुल सौरमंडल का पार्ट नहीं है। जिसने जरा सा भी solar system के बारे में स्टडी कर रखा है उसको मालूम है कि निहारिका जो है solar system का पार्ट नहीं है। और अगर हम बात करते हैं निहारिका है क्या चीज़, तो निहारिका गाइस धूल, हाइड्रोजन गैस, हीलियम गैस और अन्य आयनीकृत यानी आयोनाइज्ड प्लाज्मा गैस उपस्थित जिसमें हो उसे बोलते हैं निहारिका। पुराने ज़माने में जो निहारिका कैसे कहा जाता था, पुराने ज़माने में खगोल में दिखने वाले किसी भी वस्तु को किसी भी विस्तृत वस्तु को अगर खगोल यानी आसमान में या ब्रह्मांड में या गैलेक्सी में कोई भी ऐसी चीज़ दिखती थी जो विस्तृत हो तो उसे निहारिका कहा जाता था, लेकिन वो करेक्ट नहीं था। करेक्ट क्या है, जो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखी हुई कि धूल, हाइड्रोजन गैस, हीलियम गैस और अन्य आयनीकृत यानी आयोनाइज्ड प्लाज्मा, ये जो गैसें उपलब्ध होती हैं उन्हें कहा जाता है निहारिका। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस छोटा ही क्वेश्चन लेकिन एग्जाम में बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है जब हमारे सामने क्वेश्चन आता है या एग्जामिनर किसी भी तरह ट्रिकी तरीके से पूछ लेता है, घुमा के पूछ लेता है। तो अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 89, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। यानी कुल मिला के नवासी तारामंडल हैं जो है अंतरिक्ष में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाती है। ब्रह्मांड है जो जो है जो Solar System है, इसमें विस्फोटी तारा कौन होता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लुब्धक, लुब्धक। ठीक है, तो ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कौन? लुब्धक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, वैज्ञानिक जिन्होंने सर्वप्रथम खोज की कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है वो कौन थे? यानी किस वैज्ञानिक ने ये पता लगाया, ये रिसर्च किया, ये खोज की जो है पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी निकोलस कॉपरनिकस। ठीक है, कॉपरनिकस ने पूरी तरह से रिसर्च किया था कि जो है पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती, क्योंकि आ, साबित हो गया था कि सूर्य क्या है, ब्रह्मांड का एक केंद्र है। तो जब ब्रह्मांड का लॉजिकली अगर केंद्र है तो सारे स्टार्स या सारे जो है नक्षत्र उसी के चक्कर लगाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य कब दिखाई देता है? किस डेट, यानी कि जो डेट्स यहाँ पे दी हैं, जो तारीख यहाँ दी हैं, आपको करेक्ट चूज करना है करेक्ट डेट कि किस डेट में सूर्य दिखाई देता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 21 जून। तो नॉर्वे में क्या होता है कि अर्धरात्रि के समय सूर्य 21 जून को दिखाई देता है, आधी रात में सूर्य दिखाई देता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बहुत ही क्वेश्चन नंबर सिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये थोड़ा तार्किक क्वेश्चन है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से किनके बीच की औसत दूरी को खगोलीय एकक कहा जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट। तो नीचे जो कपल दिए गए, जो जो साथ में जोड़े दिए गए हैं, सॉरी जो जोड़े दिए गए हैं, इन जोड़ों में बताना है कि किनके बीच की दूरी को, मान लो एक ये नक्षत्र है, एक ये नक्षत्र है, तो किनके बीच की दूरी को खगोलीय एकक कहा जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पृथ्वी तथा सूर्य। पृथ्वी तथा सूर्य के बीच की जो दूरी है दूरी है उसको एकक कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी गाइस। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर एट।
मध्य रात्रि सूर्य कोट्स में है, इसको ध्यान दीजिएगा। मध्य रात्रि सूर्य का क्या अर्थ है? तो मध्य रात्रि सूर्य लिखा हुआ है, इसका क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। यानी जो उसका सूर्य का जो ध्रुवीय वृत्त है उस पर जो देर तक चमकता रहता है उसे बोलते हैं क्या? मध्य रात्रि सूर्य का, सॉरी मध्य रात्रि सूर्य, ठीक है, मध्य रात्रि सूर्य बोलते हैं सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। तो कहने का मतलब ये है कि सूर्य का जो ध्रुव होता है, ठीक है, जहाँ जिस पर वो चक्का लगाती है, तो उस पर जितनी ज़्यादा देर तक चमकती है उसे बोलते हैं मध्यरात्रि सूर्य, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? वेरी इंपॉर्टेंट। सूर्य का जो रासायनिक मिश्रण है, क्योंकि सूर्य कई गैसों से मिलकर बना हुआ है, तभी उसके अंदर असीमित एनर्जी है, भारी मात्रा में एनर्जी है, तो काफ़ी अलग अलग रासायनिक मिश्रण से बना हुआ है। तो इसमें ये बताना है क्वेश्चन में कि सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना होता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सेवेंटी वन परसेंट, ठीक है, सेवेंटी वन परसेंट जो है इसका प्रतिशत होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन एक तारा है? चंद्रमा, सूर्य, पृथ्वी, सॉरी शुक्र था ये और पृथ्वी ये है और सूर्य है। तो बताना है कि इसमें तारा कौन सा है। यहाँ पे एक डिफरेंस होता है तारा और नक्षत्र, ठीक है, या कह सकते हैं तारा और ग्रह। तारे और ग्रह में ये फर्क होता है क्योंकि तारा क्या होता है, डिपेंडेंट होता है, आत्मनिर्भर होता है, जबकि ग्रह क्या होते हैं, किसी न किसी जो है तारे पर निर्भर होते हैं। तो यही फर्क पूछा गया है कि यहाँ पे बताना है कि कौन सा एक तारा है। तो क्या सूर्य, सूर्य क्या है, ब्रह्मांड का मेन बिंदु है, मेन केंद्र, केंद्र बिंदु है। तो ये क्या है, सूर्य एक प्रकार का तारा हो गया, ठीक है। तो ये चंद्रमा, शुक्र, पृथ्वी ये क्या है, ये नक्षत्र हैं और ये सब, ये सूर्य क्या है, तारा है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, सौर पृष्ठ पर लगभग कितना तापमान होता है? जो सौर का जो पृष्ठ होता है, पृष्ठ मतलब जो वहाँ पे पृष्ठभूमि होती है, उसका कितना तापमान होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option A 800 centigrade, sorry guys option C A 6000 centigrade, ठीक है। तो सौर पृष्ठ पर लगभग कितना तापमान होता है? सौर पृष्ठ पर लगभग 6000 सेंटीग्रेड तापमान होता है, क्योंकि अगर सूर्य में असीमित एनर्जी है, असीमित असीमित पावर है और लगातार पावर जनरेट होता रहता है उसमें, तो आप आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी एनर्जी होगी। तो सौर पृष्ठ पर लगभग कितना तापमान होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्स थाउजेंड सेंटीग्रेड। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व।
सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा तत्व बहुतायत से पाया जाता है? सूर्य की सतह पर यानी सूर्य पर जो एनर्जी है, वहाँ पर जो एनर्जी जनरेट होती रहती है, तो उसकी जो सतह है उस सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा तत्व बहुतायत से पाया जाता है, यानी भारी मात्रा में पाया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हीलियम। और हीलियम भी एक गैस है जो क्या करती है, सूर्य की शक्ति को बढ़ाती रहती है हाइड्रोजन के साथ मिलकर। ठीक है, तो हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा तत्व है, वो है हीलियम। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। तो इस क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, सूर्य प्रकाश, सूर्य का जो प्रकाश है धरती तक पहुंचने में कितने मिनट लेता है, कितना मिनट लगता है, कितने मिनट लेता है? तो सूर्य का प्रकाश धरती तक पहुंचने में कितने मिनट लेता है? तो गाइस ये क्वेश्चन ऑलमोस्ट सभी को आता होगा, क्योंकि आपने अक्सर छोटी छोटी बुक्स जो मार्केट में बिकती हैं उसमें देखा होगा, उनमें इसका आंसर मिल जाता है। बाय the way आपको क्वेश्चन का आंसर बता दिया जाएगा, पहले आपको इसका आंसर देना है कमेंट बॉक्स में। आप हमें कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देकर बताएंगे, उसके बाद मैं आपको रिप्लाई करूंगा कमेंट में। ठीक है, तो सूर्य का प्रकाश धरती तक पहुंचने में कितने मिनट लेता है, तो आपको बताना है कि कितने मिनट लगता है, वो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है गाइस, सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है? सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है गाइस? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा ग्रह जो है सूर्य के सबसे पास है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बुध ग्रह। बुध ग्रह क्या है? सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है यहाँ पे, बुध नक्षत्र में एक वर्ष में दिनों की संख्या कितनी होती है? जो बुध नक्षत्र है उसमें जो है एक वर्ष में, एक साल में दिनों की संख्या कितनी होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि अगर पृथ्वी की बात करें कि पृथ्वी में एक वर्ष में दिनों की संख्या कितनी होती है, तो 365 या 366 डिपेंड ऑन लीप ईयर, सभी लोग जानते हैं। लेकिन यहाँ बुध नक्षत्र की बात हो रही है, तो बुध नक्षत्र की अगर बात हो रही है तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक, सॉरी गाइस, इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा, यानी 88 डेज। तो बुध नक्षत्र में एक वर्ष में दिनों की संख्या कितनी होती है? अट्ठासी दिन होती है। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आप लोग कैसे भी आप इसको ध्यान में रखें। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं हैं? जो नीचे जो ग्रह दिए हुए हैं बताना है चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं हैं। कौन से ऐसे ग्रह हैं जो क्या करते हैं, चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं हैं, यानी चारों तरफ गोल गोल राउंड नहीं करते हैं। कौन कौन से ऐसे उपग्रह हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, करेक्ट आंसर ऑप्शन ए बुध तथा शुक्र। तो बुध और शुक्र ऐसे ग्रह हैं जो क्या है, ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं है, किसी भी ग्रह के चारों तरफ नहीं चक्कर लगाते हैं, क्योंकि मैंने पहले बताया एक ग्रह के हमेशा उपग्रह होते हैं। जैसे जो पृथ्वी है उसका भी एक उपग्रह है, जैसे सूर्य है, सूर्य का उपग्रह क्या है, पृथ्वी है, ठीक है। तो इसी तरह जो है बुध तथा शुक्र, इसका कोई कोई भी उपग्रह अवेलेबल नहीं है, ठीक है। मंगल तथा शुक्र का भी है, मंगल तथा बुध का भी है और वरुण तथा प्लूटो का भी है, लेकिन बुध तथा शुक्र जो ऐसे नक्षत्र हैं इनका कोई उपग्रह अवेलेबल नहीं है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? अब बताना है कि कौन सा ऐसा ग्रह है जो सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगा लेता है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कह सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में ऐसे ही लॉजिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपको कितना नॉलेज है किसी पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। तो सत्रहवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा ग्रह सूर्य का सबसे कम समय में चक्कर लगाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। जी गाइस, ऑप्शन के क्या, ऑप्शन बी क्या करता है, सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगा लेता है, सबसे शॉर्ट पीरियड में सूर्य का एक चक्कर राउंड, एक राउंड पूरा कर लेता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर एटीन। तो क्वेश्चन नंबर एटीन है गाइस, सौरमंडल का कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ये सिमिलैरिटी सिमिलैरिटी दिखा रहा है यहाँ पे, दो दो ग्रहों के बीच में सिमिलैरिटी दिखा रहा है। तो सौरमंडल यानी solar system का कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शुक्र, क्योंकि शुक्र क्या है, शुक्र तकरीबन पृथ्वी जैसा ही है, ठीक है। तो इसीलिए इसको तुलना की गई है, कंपैरिजन किया गया है। सौरमंडल का कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? शुक्र। आइए चलते क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो सबसे चमकीला ग्रह है गाइस शुक्र ग्रह। अगर इसको आप देखें तो इवनिंग टाइम में जब सूर्यास्त हो रहा होता है तब आप उसके सूर्यास्त, सूर्य के जिस बगल में देख सकते हैं जो स्टार टिमटिमा रहा होगा वो शुक्र ग्रह हो, शुक्र होगा। और मॉर्निंग में जब सूर्य उदय होता है उस सूर्योदय, सूर्य उदय होने के थोड़ी देर पहले इसको देखा जा सकता है शुक्र ग्रह को, क्योंकि सबसे चमकीला ग्रह ये होता है और पृथ्वी के लगभग नज़दीक काफ़ी है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के सर्वाधिक निकट कौन सा ग्रह है? सबसे निकट ग्रह कौन सा है जो पृथ्वी के बहुत पास में है? तो अभी हमने जिक्र किया था ऑप्शन ए शुक्र ग्रह। शुक्र शुक्र ग्रह क्या है? पृथ्वी के बहुत ही नज़दीक है, इसी वजह से ये शाम को अगर इवनिंग में आप देखेंगे सूर्यास्त समय तभी आपको ज़्यादा लाइट में टिमटिमाता हुआ दिखाई देगा, और मॉर्निंग में जब सूर्य उदय हो रहा होगा तब भी आपको ज़्यादा लाइट में टिमटिमाता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह था, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पृथ्वी के सर्वाधिक निकट कौन सा ग्रह है? वो है शुक्र ग्रह, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
तो गाइस कैसा लगा आपको ये वीडियो और कंटेंट आपको हेल्पफुल है या नहीं, हमें प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं। और दूसरी चीज़, आप हमारे जो ये जो सेशन चालू चलाया मैंने, ये इसका पार्ट वन था और पार्ट टू कल तक अवेलेबल करा दिया जाएगा बाय इवनिंग। तो प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अगर आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम पे जाकर हमारे जो है टेलीग्राम पे जाकर हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और फेसबुक ग्रुप हमारा जो है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो ये सारे questions for all kind of competitive exams हैं। किसी भी एग्ज़ाम्स के लिए आप ये क्वेश्चन अवेल यूज कर सकते हैं या आप, आप देखेंगे अगर स्टडी करते हैं तो आपको ये क्वेश्चन एग्जाम में मिलेंगे ही मिलेंगे। ठीक है, अगर आप बिलीव करते हैं तो बहुत कुछ हो सकता है, अगर आप नॉन बिलीवर हैं तो no problems, nobody can do anything for you. तो गाइस मिलते हैं कल दूसरे सेशन में पार्ट टू के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, जय हिंद।